जी नमस्कार, कल मैंने आपको लखनोग विश्विद्याले में 96-98 के बीच में जो गतिविधियां रही हैं, जिसको ये कहा जाता है कि लखनोग विश्विद्याले में चात रराजनीत का सबसे बुरा दौर था, उसके बारे में बताया, और वहां कौन-कौन लोग थे, लखन के विभिन चेतरों में और जिन्होंने बहुत नाम किया, और उसके बाद क्यानवे से लेके और लगभग दो हजार तक जो लोग आये उसमें, चात रराजनीत में, उनका क्या हश्र हुआ, और वो कहा है, वो कैसे इतना आगे बढ़े, ये मैंने आपको बताया था, मैंने आ जो डेट है, वो है, 21, 21, 21 को मैं हजरत गंजा गया था, और वहाँ भी एक बहुत ही गंभीर गटना हुई, लामाटीनियर का नाम आपने सुना होगा, लगभग 170 साल पुराना ये एजुकेशनल इंस्टूट है, पेटिश पीरियट का है, और लामाटीनियर स्कूल, बॉइ और गल्स, बॉइस की बिल्डिंग बहुत, बहुत ही शांदाल बिल्डिंग है, कहा ये जाता है कि ये फ्रेंच, जो आर्किटिक्ट था, उस तरह का बनाये गया है, और उस समय जब भी ये बनाये गया था, कुल तीन बनाये गये थे, लामाटीनियर स्कूल, एक तो लखना में था, दूसरा कलकटा में, और तीसरा फ्रांस में कहीं पर बनाये गया था, बहुत ओर लिगेसी है, और बहुत से इस समय हिंदोस्तान के तमाम विविने छेतरों में, यहां के पास आउकलोग बहुत अच्छी अच्छी जिगह पर हैं, साथ मार्ट सतानवे के दिन सुब अच्छी एट प्रोफेसर, जो असिस्टेंट वार्डन भी था और फिजिकल ट्रेनिंग इंस्टक्टर भी था, फैडरिक गोम्स, वो अपने होस्टल के उस कमरे में लेटा हुआ था, पीछे की तरफ जो दरवाजा था, उसमें शीशा लगा हुआ था, किसी ने आके उस श शीशे को तोड़ा, तोड़के उसके भीतर गोम्स को एम करके गोली चलाई, गोम्स ने आगे का दरवाजा खोल के भागने की कुशिश की, आगे दो लोग और थे, फिर वो पीछे की तरफ भागा, भागने के बाद उसने दरवाजे पे चेहर भी लगाई, लेकिन फिर पी प्रीज में लगी, पडोसी जो उनके थे टीचर थे वो भी वो वेचारे डर के मारे कुछ बोल नहीं पाए, गोम्स का जो रूटीन था वो बड़ा बड़ा सेट था, लगबग साड़े पांच वेजे उठता था उस समय जो उसके स्पोर्ट्स के और जो स्टूडेंस से बहुत ही स्ट्रिक था और हॉस्टल का बॉड़न भी था, सभी लोग पहुंचे मैं सरकेल असर था, उस समय सहल्या कानमिशा साहब हमारी डी आईजी थे, रजनी कानमिशा साहब SSP थे, सभी लोग वहां पहुंचे बहुत गंभीर घटना थी, पूरे शहर में कोहराम मज ग सबसे पहले जैसा पुलिस प्रॉपर्टी की रंजिश या आशनाई का जो एंगिल होता है, सबसे पहले पुलिस उसी पर पहुंच जाती है, हमारे जो भी आईएो होते हैं, दरोगाजी होते हैं, प्रभारे लिट चक होते हैं, वो कहते हैं, बस करिये साहब, यह बस यह कुछ नहीं होगा, तो उस की दिशा में सबसे पहली जानकारी होनी थी, बहुत जानकारी करने के बाद इसके जितने स्टूलेंट्स थे, उनके जितने साथ के टीचर थे, इन सबसे बात चीट की गए और पता लगा कि इसकी कोई गर्ल फ्रेंड नहीं थी, किसी महिला से या कोई डिस्प्यूट कभी नहीं हुआ, ये दो चीजें रूल आउट हो गई, उसके बाद इस बीच में इतना इसका गोम्स के मर्डर का, क्योंकि ऐसा कहा जाता है उस केंपस में, अठारसो सतावन में जब गदर की, जब गदर हुआ था, और रेजिदेंसी को घेरा गया था रेजिदेंसी को घेरा गया था, उस समय बिटिश हुकूमत ने लामाटीनर के स्टुरेंट्स को कॉल दी थी, कि आप लोग यहां पर आजाएं, यहां उनकी मरीजियों की मदद, जिनको चोट लग गई है उनकी मदद, उनके खाने में हेल्प करें, क्योंकि बहुत लंबा क उतनता संग्राम में संभलिक हुए थे जो भी राजा या जो भी लोग जो पबलिक के, उन सब लोगों ने उसको घेर के रखा था, और उन उनहतर बच्चों में काफी जख्मी हुए थे बच्चे और कुछ का देहान भी हुआ था, उसके बाद से लामाटीनर केमपस में या ऊभी आमाटीनर स्कूल पे, जिसमें गोम्स की इस हत्या का भी जिकर किया गया था, बिगरती कानुन विष्था का भी जिकर किया गय था, एक दिन और इसी तरह से मजफर ईज़ी चाब ने एक प्यज का पूरा अपने मेमार लिखा था, वहाँ के बारे में और ये लिखा दुसाना मिली इसको गूमस को कि हॉस्टल में किसी लड़के के पास पिस्टल है जैसा मैंने पहले कहा बहुत तक हूँ उसका वणभ है था है पूरे केमपस में उसने सारी दरवाजे बंद कराके और चेक कराना शुरू कि यह जो इस उसने यह बताया कि दो महीने पहले उसने इस्थानी लूप से किसी से इसको पॉइंट टू-टू की पिस्टिल में कनवर्ट कराया था इस कनवर्जन के बाद वो करीब दस लड़कों के पास गई दस बच्चों के पास गई होगी उन सब के नाम आ गए उनको सब को बुलाके हजरत गंज को तौली में इंट्रोगेट किया गया इसके लिए अलग-अलग टीमें भी बनी लेकिन उससे कोई बात निकली नहीं बात सिर्फ इतनी निकली कि गोम्स ने ये पूरी सूचना और पिस्टल अपने प्रिंसिपल अल्टन लिसूजा को बता दी उन्होंने उनके पैरेंट्स को बताया कि देखे साब आपके बच्चे ये कर रहे हैं और अब हम इनको इंस्टूशन के बाहर कर रहे हैं चुकि इतने दिन पढ़ा है इन्हों दबाव डाला एल्टन डिसूजा ने फिल उनको कंटीनू करा दिया बार-बार समाचार पत्रों में भी और तमाम धेल सारे इंजियोज ने गोम्स की टीचर्स ने ओब्राइन करके एक MLC थे जो नॉमिनेटेड MLC होते हैं इसाईयों की इसाई संबुदाय से तो उन्होंने भी काफी बड़ा एक प्रोटेस्ट बहां पर और और वो बार-बार यही कहते थे कि साब प्रिंस्पल थोड़ा सक्त होता है प्रिंस्पल ने ध्यान दिया होता है तो हमारे एक टीचर की जान बच जाती अगर उस समय कोई कड़ा डीसीजन हुआ होता तो इसकी जान बच जाती रजनिकान मिश्या साब असेस्पी थे हर दिन उसको रिवीव करते थे हम लोग बहुत परिशान थे कि आखेर यह ऐसा हुआ क्यों दीरे दीरे पता करते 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 पता यह कि उसमें एक लड़का था जो बड़े अधर कथा जिसकी माता जी सोनाम धन्य माता जी एक बहुत बड़े परिवार से संबंदित थी और वो अपनी किसी गर्ड फ्लैंड के साथ केमपस में ही किसी गाली में था उधर से मोटर साइकल से गोम्स आ रहा था गोम्स की निगाह उस पर पड़ी हो गी उसने उतर के उसे क पर उसकी गर्ड फ्लैंड के सामने ही मार दिया था फिर देरे देरे इसके मुल्जिम पकड़े गए कि इन लोगों ने मरवाया यह पता लग गया है मैंने आपको बताया है कि वही लोग निकले जो केमपस में लकनोभी शुद्याले के केमपस में दिनोंने बड़ा नाम कमा है था और यह लड़का राजा भारगो जिसके साथ यह घटना हुई थी जिसने उन लोगों से कहके और भाले के हत्यारों से यह घटना करा दी बहुत संसनी मसी थी और इस घटना को खोलने में बहुत समय लग गया था आठ नो टीमे लगाई गई थी क्योंकि इसमें 30 की पि इस तरह की घटना पहले बहुत कम सुनी गई थी कि इस तरह से संसनी केज हत्या की गई हो इतने बड़े इंस्टूशन के नामी इंस्टूशन के केमपस की भीतर किसी टीचर को मार दिया गया हो यहां यह बताना जरूरी है कि यही वो समय है जिस समय श्री प्रकाश शुक्ल भी अपने उसके भी कारणा में धीरे धीरे करके समझ में आ रहे थे हलांकि उसका नाम यहां खुला नहीं था उन्हों उसने वहां सतिंदर सिंग की हत्या की बाइस फरवरी चानवे को फिर चार मई को उसने एक रमाशंकर श्वास्तों की यह हत्यां गोरखपुर में हुई उसके बाद इसने चंदरलोक लॉज है गोरखपुर में वहां पे 24 अक्टूबर 96 को विरेन प्रताब शाही के उपर दिन में हमला हुआ एक फॉर्टी सेवन से हमला हुआ विरेन प्रताब शाही का गनर मारा गया सैकुनों गोलियां उनके गाड़ी में लगी लेकिन वो किसी तरह से बज़ गए बहुत दिनों तक अस्वताल में रहे तब ये धीरे धीरे लखनवू में पता लगने लगा कि पूरब में कोई स्रीक शुक्ला नाम का भी खालांकि ऊससमय ये नाम स्रीक शुक्ला नहीं खुला तो उसको अशोप सिंग के नाम से लोग जानते थे कि उस नाम का कोई अपराधी है जिसने विरेन प्रताब शाही के उपर अटेक किया है उसके बाद 24 सितंबर 96 को विवेक सिंग वहां के एक बड़े कॉंट्रेक्टर थे जिनका कैंट में मर्डर किया इसने लेकिन लखनवु में इसकी आमद हुई 13 जनवरी 1997 को 13 जनवरी 1997 को 1997 में लॉट्री का व्योसाय बहुत फला फूला था पूर्य प्रदेश में लखनवु में भी लॉट्री के बड़ी बड़ी मार्केट खुल गई थी अमीनाबाद में programmers स्ट्वरी स्टोरिग बिल्डिंग ही लॉट्री बाजार में कनवर्ट हो गई थी कलेक्ट्रेट के सामने के के हाई कोट के सामने जितनी भी बिजी मार्केट जहां जहां आजमी हो सकता है वहां पर जगह-जगह लॉट्री के स्टॉल लगे गुए थे लॉट्री एक कमाई का साधन था जो हार जाता था वो पटड़ी पर होता था सडक पर हो जयता था तो जिसने पैसा बनाया हूँ एलाका है मैं पुराने शहरो का मेरो मार्केट है मीनाबाद से जो निकलता है वहाँ पर उस समय के सबसे बड़े लट्री व्योसाई विवेक् शवास्तो को शाम को जब वह वो कर वू का लोट्री का एतिल्ट मंजलि इमारत की जिसमें सारे लोटरी के डीलर्स, लोटरी से समंधित सारा काम वहीं पर होता था, तो वो विवेक शवास्तो उसका मालिक था, बाद में ये पता लगा, बहुत बाद में जब स्टीफ बनी और पीछा शुरू कि आ गया, तो बाद में ये पता लगा, कि श्रीप्रकाज शुकला से एक कितना टिकट, किस स्टेट की लोटरी का टिकट किसको दिया जाना है, ये विवेक शवास्तो नहीं मनता था, लगभर लगभर पूरे लखनव में उसी कहां से ये टिकट दिये जाते थे और शाम को उसका हिसाब किताब किया जाता था, जबकि वो चाहते थे, वो सज्जन च कि विरिन प्रताफ शाही पर उसने अक्तिया का टेम्ट किया रमाशंकर शेवास्तो को उसने वहां मारा गोरखपुर में गोरखपुर में चार-पांच संसनी खेस्तिया करने के बाद वो धीरे धीरे लखनुग की तरफ कोशिश कर रहा था कि रहने की जगह मिल जाए कुछ का हो जाए तो उसे पहला काम ये विवेक्ष वास्तो का मिला लॉट्री वेवसाई को मारने का और शाम के समय उसे मारी गई होंगी कम साथ सतर गुरियां तहशत मुझे यह ऐसा लगा कि जाने क्या हो गया मैं हजरत गंद में था सीवाजरत गंसा कसरबाग शेतर में ये लाका होई है किसने हत्या की है लेकिन दीरे दीरे बड़ बोला था वो उसने इधर उधर से लोगों को संपर करके ये कहलवाना शुरू कि है कि साब यह हमने मारा है यह हमारी बात नहीं मानता था ताकि और व्यापारियों में यह दहशत हो जाए यह उसका पहला इंसिजिएंट वहाँ का उसके बाद दूसरा इंसिजिएंट था वह बड़ा भायानत था 31 मार्च सक्तानवे को इंद्रा नगर में बच्चों का एक स्कूल है और 31 मार्च को इसका रिजल्ट डे था उस दिन करीब करीब धाय 300 बच्चे और लगभग इतने हैं उनके पैरेंट वो रिपोर्ट कार्ड लेने के लिए आये हुए था थोड़ी देर में तीन व्यक्ति आये एक महिला एक छोटा बच्चा और विरेन परताब शाहिए यह तीनों लोग उस स्कूल के बाई तरफ से निकलके दाहिनी करफ किसी मकान में पैदर ही जा रहे था अचानक पीछे से इस एक गोली मारी गई यह गोली श्री प्रकाश ने मारी थे वो सिर के बल गिर गया श्री प्रकाश आनंद और सुधीर ने मिलके पहले उसको सिर पे 10-12 गोली अमारी इंशोर करने के लिए कि यह बचना जाए और चलाते रहें कि जब तक मर नहीं जाएगा यहां से हटना नहीं है फिर पैर से उसकी बॉड़ी को उलट दिया ताकि फ्रंट उसका सामने आ जाए फिर गोली सीने में मारी फिर चला के कहा कि साले किधर है यह इसका हार्ट किधर है बाई तरफ है कि दाहिनी किरफ है ऐसा लगता है कन्फीजन हुआ पांस-पांस गोलियां दोनों तरफ मर दें फिर मैगजीन की गोलियां खतम होगी वहीं मैगजीन चेंज गया फिर बोला यह बहुत घूर के देखता था उसकी दोनों आखों में गोलिया मारी फिर चार कदम जाने के बाद फिर सोच सकते हैं, किर लोगता ना कर सकते हैं, कितना जगन्य तरीके से, कितने विवध तरीके से विरेन शाही की चाहिया दिन में 16.11 बजै लखनवु शेहर में की गई आराम से वहां से पैदल निकले और चले गया ऐसी जगन नहता है विर्यन प्रताब शाही और हर्शंकर तिवारी की दुश्मनी बहुत मचूर है और बताया ही जाता है कि इन्हीं दोनों लोगों की वज़े से तक कालिन मुख्मंत्री वीर बहादूर सिंग जी उत्तर प्रदेश का गेंग्स्टर गुंडा एक ले आये थे और उस समय जब इन दोनों की प्रद्धुनता चलती थी ठेकों को लेके और जाती गत आधार पे जो प्रद्धुनता चलती थी उसकी वज़े से वो क्राइम केपिटल आफ इंडिया कहा जाने लगा था गोरगपुल इतनी हक्तियां वहां होती थी और ऐसे सक्ष को विरिन प्रताफशाही को जिसके बारे में सामानी रूप से जनता में यह कोई कल्पना नहीं कर सकता है कि कि बाद में जब अश्टी अब बनी और हम लोगों ने उसका पीछा किया तो उसके पीछे के सारे सारी चीज़ें पता लगी लेकिन अभी यह विशय नहीं है विशय यह है कि उस समय जिस समय मैं स्रीव हजरत अंसा उस समय किस तरह के अपराद हुए थे आपको जान कर आशर होगा कि जब पोस्माटम हुआ तो पोस्माटम में शाही जी की शरीर में हमें अगर सही बिलकोल याद है तो 112 के आसपास इंट्री और एग्जित वूंस थे अब 100 गोलियों के आसपास मारी गई थी, या 60 गोलियों के आसपास मारी गई थी, ये कहना तो मुश्किल है, इतने entry और exit भून थे, दिन में इतने लोगों के बताते ही हैं कि उस समय कुछ बच्चे तो इतने दिन तक शौक में रहे, क्योंकि उनके सामने कुछ बच्चे result card ल वो जिन लोगों ने अपनी आग के सामने ये विवत से घटना देखी होगी, उनके उपर क्या बीट रही होगी, इसकी कलपना आप सोयम कर सकते हैं। उसके बाद 13 मईश सत्तानवे हो, लखनव के सबसे मशहूर बिल्डर मूल रा जरूरा का लखनव के हजरत गंज में उसके आफिस से अपहरण हो गया। चार लोग उसके आफिस में घुसे, एक ए 47 और पिस्टल से लेज थे, उसे नीचे ले गए, ये भी दिन की बात है, साड़े 11 बारा बजे गए, ले गए, नीचे अपनी गाली में बिठाया और लेके वहां से चले गए, ये बहुत गंभीर गटना थे, आप अंदाज लगाएं कि उस समय पुलिस पर क्या बीट रही होगी, एक तरफ विरेंचाही की इस तरह सहत्या की गई, विवेक शिवास्तों की इस तरह सहत्या की गई, और उसके बाद मूला जरोरा ने आशाअपाटमेंट इसके नामसे आशाअपाटमेंट वन, आशाअपाटमेंट टुअर ये चोटी लाइन वाला जो लखनगू का रेल्वे स्टेशन है, इसका ठेका मूला जरोदा इसी ने बनवाए था, उसको वहां से लेगए ये रफसर थे तो पतना में पोस्टिट थे उन्हीं के माध्यम से यह रैंसम पे की गई तब जाके कहीं मूला जरोरा जीवित लखनव अपने घर वापस आये आज का सफर यहीं तक इसके बाद मेरी पोस्टिंग कैसरबाग हो गई थी मैं वहाँ 10, 6, 97 से 24, 98 तक कैसरबाग में र श्रीप्रकाश के द्वारा की गई थी और कुछ घटनाएं ऐसी थी जो राजनतिक रूप से एतिहास इगटनाएं हैं उनका जिकर करूँगा बहुत-बहुत धन्यवाद